हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने अभी अपनी 12th क्लास मतलब कि 12th Standard को यहां पर कंप्लीट किया है और आप यहां पर डाउट में हैं, आपको क्लियर नहीं हो रहा है कि अब आपको कौन सी स्ट्रीम में जाना चाहिए, तो यहां पर इस वीडियो में मैं आपको कैरियर ऑप्शंस प्लस आपको कौन सी स्टडी करनी चाहिए अगर आप किसी भी स्ट्रीम से जा रहे हैं, वो चीज़ आपको टोटली यहाँ पर इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर अगर आप एक 12th पास आउट स्टूडेंट हैं या फिर आप ग्रेजुएट भी हैं और आपको यह नहीं पता है कि आपकी ग्रेजुएशन करने के बाद आपके लिए कौन सी स्ट्रीम्स ओपन हो रही है, कौन सा कैरियर ओपन हो रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। तो वीडियो को एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं कि यहाँ पर क्या क्या कैरियर और स्टडी अपॉर्चुनिटीज हैं आफ्टर 12th, किस स्ट्रीम में हमें जाना है। तो देखिए यहाँ पर अगर स्ट्रीम्स की बात करें तो इसकी स्टार्टिंग तो तभी हो जाती है जब आप अपनी 10th को पास आउट करते हैं, ठीक है, क्योंकि 10th पास आउट करने के बाद कोई स्टूडेंट यहाँ पर जाता है मेडिकल में, कोई नॉन मेडिकल में, कोई कॉमर्स में, कोई आर्ट्स में, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है कि स्टूडेंट्स जब आर्ट्स को कंप्लीट कर लेते हैं तो उनके माइंड में आता है कि नहीं यार मुझे तो बैंकर बनना था, और कई बार मेडिकल स्टूडेंट वाले भी ये सोचते हैं कि नहीं यार मुझे तो इस फील्ड में जाना था, और उनको ये भी नहीं क्लियर होता कि इसके बाद वो कौन सी स्टडी करते हैं और कौन से कैरियर्स उनके लिए ओपन होते हैं और क्या वो इंटरचेंज कर सकते हैं, मतलब कि कॉमर्स करके दूसरे वाले में जा सकते हैं, आर्ट्स करके दूसरे वाले में जा सकते हैं। तो ये सारी चीज इस वीडियो में आपको टोटली क्लियर होगी। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर 10th के बाद आप अपनी कौन कौन सी स्ट्रीम्स को चूज करते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर चूज करते हैं आर्ट्स को, कॉमर्स को, साइंस को एंड नॉन मेडिकल को, ठीक है। ये फोर हैं जिनको आप चूज करते हैं अपनी 10th क्लास के बाद, इलेवंथ एंड 12th जिसमें आप स्टडी करते हैं। तो यहाँ पर हम इन सभी के लिए स्टार्ट करने वाले हैं। देखिए अगर आप सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आपने 12th क्लास में रखी थी आर्ट्स तो आपके पास कौन सी कैरियर अपॉर्चुनिटीज हैं और आप अब 12th के बाद कौन सी स्टडी करेंगे तो जो आपको कौन से कैरियर को और लेकर जाएगी, ठीक है। तो चलिए अभी इसको स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा, यहां से आप 100% सही डिसीजन ले पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले आप यहां पर बीए ऑनर्स कर सकते हैं और उसके बाद देखिए यहां पर आप बीएड एमएड कर सकते हैं अगर आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं। देखिए अगर आप स्पेशलाइजेशन में करना चाहते हैं तो आप बीए ऑनर्स कीजिए स्पेशलाइजेशन के साथ, अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो आप बीएड एमएड भी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए पीएचडी कर सकते हैं आप अगर आप रिसर्चर हैं, ठीक है। आप आर्ट्स के बाद यहाँ पर बीए करने के बाद देन पीएचडी यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद देखिए सिविल सर्विसेज में आप जा सकते हैं, मतलब कि जो भी सरकारी काम होते हैं उनमें आप यहाँ पर जॉब ले सकते हैं, आपका कैरियर अपॉर्चुनिटी होती है। आर्ट्स वाले भी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई करके जॉब को ले सकते हैं। देन उसके बाद आप बैंकिंग सर्विसेज में जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर अगर आप किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में जाते हैं या फिर बैंक्स में जाते हैं, वहां पर आपको बहुत सारे ऐसे यहाँ पर एम्प्लॉय मिलेंगे जिन्होंने बीए की होती है। तो आज यहाँ पर क्या होता है कि आर्ट्स वाले स्टूडेंट को ऐसा समझा जाता है कि यार इसने क्या किया है, इससे क्या होगा। लेकिन उसके बाद आप अगर बीए कर लेते हो, बैचलर ऑफ आर्ट्स भी कर लेते हो, तो आपको बैंकिंग सेक्टर में भी 100% जॉब मिल सकती है। देन उसके बाद देखिए अब अगर आप वकील बनना चाहते हो, मतलब कि आप कोर्ट के किसी भी यहाँ पर वैकेंसी में जाकर वहां पर अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो देखिए अगर आप बीए एलएलबी कर लेते हैं तो यहां पर आप लॉयर बन सकते हैं, पब्लिक प्रोसिक्यूटर बन सकते हैं, जज एक्सेट्रा, ये सभी आप स्टडी करने के बाद बन सकते हैं, ठीक है, एलएलबी करने के बाद। तो यहां पर अगर आप 12th के बाद डायरेक्ट बीए एलएलबी करते हैं तो ये आपकी होगी 5 ईयर्स की। यहां पर आपको क्लैट का एग्जाम क्लियर करना पड़ता है आफ्टर 12th।
लेकिन अगर आपने यहाँ पर देखिए ग्रेजुएशन किया है देन आपको थ्री इयर्स आफ्टर ग्रेजुएशन ये करनी पड़ेगी, ठीक है। बी एल एल बी आप कर सकते हैं। देन उसके बाद बीबीए इन सम, देखिए कई यहाँ पर क्या होता है, जैसे मैंने लिखा है इन सम मैथ्स, तो कई यूनिवर्सिटीज में यहाँ पर क्या होता है बीबीए तभी मिलता है जब आपने अगर मैथमेटिक्स रखा हो आर्ट्स में, ठीक है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर आप होटल मैनेजमेंट कर सकते हैं, आप अपना बीसीए कंप्यूटर में आपका अगर इंटरेस्ट है आप बीए करने के बाद बीसीए कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए आप यहाँ पर डिप्लोमा कर सकते हैं, इंजीनियरिंग की और भी जा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये सारे आपके सामने ऑप्शन रहते हैं आर्ट्स वालों के लिए। तो चलिए अब हम बात करते हैं, अगर आपने चूज की थी कॉमर्स, मतलब कि अगर आपने इलेवंथ एंड ट्वेल्थ में यहाँ पर कॉमर्स की स्टडी की है तो आपके पास कौन से कैरियर ऑप्शन हैं और आपके पास कौन सी जॉब एंड स्टडी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप सबसे पहले जो आपको पता होगा बीकॉम कर सकते हैं, बीकॉम ऑनर्स कर सकते हैं। बीकॉम क्या होता है, जहां पर आपको नॉर्मल सब्जेक्ट होते हैं, ऑनर्स में क्या होता है आप एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट के ऊपर क्या करते हैं, जैसे कि बैंकिंग एंड इंश्योरेंस हो गया या फिर और हो गया फाइनेंस हो गया, तो आप उस पर एक स्पेशलाइज हो जाते हैं, आप स्पेशलाइजेशन में कर लेते हैं, उसे कहते हैं बीकॉम ऑनर्स। देन उसके बाद आप बीबीए कर सकते हैं। तो बीबीए का क्या बेनिफिट होता है, अगर आपने देखिए कॉमर्स में आपका स्टूडेंट हो, आप कॉमर्स स्टूडेंट हो, आपने बीबीए कर ली तो आपको मैनेजरियल स्किल बहुत सारी पता चल जाएंगी बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की, तो आपको मैनेजरियल लेवल पर यहां पर जॉब्स मिल सकती हैं। देन उसके बाद देखिए बैंकर, अकाउंटेंट, ये तो एक कॉमर्स वाले को यहाँ पर जॉब मिलेगी ही मिलेगी। तो आप कोई बैंकिंग का कोर्स कर सकते हैं, अकाउंटिंग का कोई कोर्स कर सकते हैं, या फिर आप सीए के साथ जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। देन उसके बाद देखिए टीचिंग एंड इंश्योरेंस, ये आपको मिल जाएगा, आप टीचिंग में भी जा सकते हैं, इंश्योरेंस सेक्टर में भी आप जा सकते हैं। देन उसके बाद कॉर्पोरेट लॉजिस्टिक्स, ये सब आपको कॉमर्स में ही सिखाया जाता है, तो इसमें आप जा सकते हैं। देन एचआर में, मार्केट सेल्स में, सेल्स एग्जीक्यूटिव, ये आपको सारी चीजें कॉमर्स में पढ़ाई की जाती हैं कि आपको कैसे सेल करनी है, कैसे आपको मार्केट को समझना है, आपको एचआर में भी आप जा सकते हैं। देन उसके बाद देखिए marketing manager, research and development भी चीजों में भी आप जा सकते हैं। और दोस्तों आगे मेडिकल एंड नॉन मेडिकल की ओर जाने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं, तो ये भी ध्यान से सुनिए। देखिए अब अगर आप एक कहीं पर वर्किंग प्रोफेशनल हो या फिर आप ट्वेल्थ के बाद स्टडी के साथ जॉब भी करना चाहते हैं या फिर आप ट्वेल्थ में online study करना चाहते हैं, तो इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी कि आपको ऑनलाइन जाना चाहिए या फिर ऑन कैंपस जाना चाहिए, तो उसे भी आप वॉच कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, अभी आपको थंबनेल भी दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो आपको यहां पर देखिए अगर आप ऑनलाइन जाते हैं किसी भी ग्रेजुएशन के लिए तो यहां पर देखिए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, सिर्फ गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी ही नहीं है, यहां पर स्टडी करने के लिए प्राइवेट भी 75 प्लस अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी है जो कि यूजीसी अप्रूव्ड है, वहां से आप स्टडी कर सकते हैं। तो आपको देखिए यूनिवर्सिटी को चूज करने के लिए क्या करना है, आपके सामने भी इंटरफेस यहां पर दिखाई दे रहा होगा, आपको जाना है COLLEGE VIDYA डॉट कॉम पर, ठीक है। वहां पर आपको सबसे पहले अपनी डिटेल डालनी है। जैसे आप अपनी डिटेल डालेंगे, क्वेश्चंस का आंसर करेंगे, तो आपके सामने देखिए अगर आप एमबीए कर रहे हैं, बीबीए कर रहे हैं, उसके आपको सारा कंपेरिजन दिखा दिया जाएगा यूनिवर्सिटीज के बीच में। तो वहां पर आपको देखिए क्या फैसिलिटी मिलेगी, इसकी बात करते हैं। फैसिलिटी आपको सबसे पहले डेडिकेटेड काउंसलर होगा जो आपके एडमिशन से लेकर आपकी प्लेसमेंट करवाने तक आपकी पूरी हेल्प की जाएगी और रेप्यूटेड कंपनीज में आपकी यहां पर जॉब लगवाई जाएगी, जैसे कि अमेजॉन हो गया, उबर हो गया, ऐसी कई कंपनीज में आपकी जॉब यहां पर लगवाई जाएगी अगर आप COLLEGE VIDYA के थ्रू किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं। और प्लस अगर आप ईएमआई में पे करना चाहते हैं तो आपकी ईएमआई की फैसिलिटी भी आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो COLLEGE VIDYA मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। अगर आप एडमिशन लेने की सोच रहे हैं ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद ग्रेजुएशन में या फिर ग्रेजुएशन के बाद मास्टर्स में, तो आप COLLEGE VIDYA की ओर से जाइए यहां से, क्योंकि आपको डेडिकेटेड पूरा काउंसलर मिल रहा है, आपको पूरी काउंसलिंग मिलेगी, आपकी प्लेसमेंट तक आपको सभी चीजें गाइड की जाएंगी और आपकी प्लेसमेंट करवाई जाएगी अगर आप अच्छे तरीके से यहाँ से स्टडी कर लेते हैं तो। तो दोस्तों इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और क्वेरीज के लिए आप उस पर जाकर विजिट कीजिए। अपने वहां पर जैसे आप डाटा को फिल करेंगे देन आपसे कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा, तो आप किसी भी सब्जेक्ट के लिए कंसल्टेंसी ले सकते हैं और यहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम उन स्टूडेंट्स के बारे में बात करते हैं जिन्होंने 12th में यहाँ पर साइंस लिया था, मेडिकल लिया था, ठीक है। तो सबसे पहले तो देखिए आपके पास यहाँ पर ऑप्शन है डाटा साइंस की ओर जाने का। तो अगर आप देखिए आपका जो मैथ्स है वो स्ट्रॉन्ग है और आपको सीएस की स्किल्स हैं, ठीक है, आपके पास कंप्यूटर साइंस की, तो आप यहाँ पर डाटा साइंस की ओर भी जा सकते हैं। और उसके बाद देखिए जब आप यहाँ पर साइंस में जाते हैं 12th में, तो यहाँ पर आप तीन तरीके से यहाँ पर जो होते हैं स्टूडेंट्स होते हैं जो चीजों को चूज करते हैं। सबसे पहले पीसीएम जो कि होता है फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ, ठीक है, इन तीनों सब्जेक्ट को लेते हैं। सेकंड जो लेते हैं pcb, मतलब कि फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। उसके बाद जो थर्ड होता है वो होता है पीसीएमबी, मतलब जो मैथ्स भी लेते हैं और बायोलॉजी भी लेते हैं, ठीक है। तो ये आपको थ्री कैटेगरीज में डिवाइडेड मिलते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला ऑप्शन, अगर आप यहाँ पर पीसीएम आपने किया है, आपने मैथ्स को रखा है साथ में फिजिक्स और केमिस्ट्री के, तो आपके पास ऑप्शन है बीएससी कर सकते हैं, आप बीटेक कर सकते हैं और बैचलर्स ऑफ इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग में भी आप जा सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद अगर आपने pcb मतलब कि बायोलॉजी का रखा है तो आप यहाँ पर बीएससी बायोलॉजी कर सकते हैं, नर्सिंग कर सकते हैं, एमबीबीएस कर सकते हैं। एमबीबीएस के लिए आपको नीट का एग्जाम क्लियर करना पड़ता है, ठीक है। और उसके बाद आप बीडीएस की ओर जा सकते हैं जिसमें आपको डेंटल सर्विसेज का सारा वो कोर्स होता है, ठीक है, उसे आप कर सकते हैं। देन बी फार्मेसी जिसमें कि आपको सारी जो मेडिसिन के बारे में बताया जाता है, फार्मेटिकल नॉलेज दी जाती है, उसमें आप जा सकते हैं। देन बायोटेक्नोलॉजी जिसमें कि आप मेडिकल एंड एग्रीकल्चर ये सभी चीज़ों में आप जा सकते हैं अगर आपने pcb मतलब कि बायोलॉजी की ओर से की है तो, ठीक है। देन अगर आप पीसीएमबी की बात करें तो यहाँ पर इसमें आपको पीसीएम प्लस pcb दोनों वाले ऑप्शन मिलते हैं स्टडी के भी, एंड यहाँ पर दोनों के ऑप्शन आपको मिलते हैं कैरियर्स के भी, क्योंकि आपने मैथ्स भी रखा है और बायोलॉजी भी रखी है। तो ये मैंने कुछ ऑप्शंस आपको बता दिए हैं, लेकिन अगर आप इसके बारे में और स्टडी करेंगे तो आपको ऐसे ही बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैंने ओवरव्यू आपको यहाँ पर दे दिया है जो कि आपको डिसीजन लेने में हेल्प कर सके। देन उसके बाद चलिए अब हम बात करते हैं, अगर आपने 12th में एज ए स्टूडेंट आपने रखा था नॉन मेडिकल, तो यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले जो ऑप्शन मिलता है वो आप कर सकते हैं इंजीनियरिंग, आप एनटीए क्लियर कर सकते हैं, जेईई का मेन एग्जाम देकर आप कंप्यूटर में भी यहाँ पर अपनी आगे यहाँ पर स्टार्ट कर सकते हैं कैरियर को और अपनी स्टडी को, ठीक है। देन उसके बाद आप बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर कर सकते हैं जिसके लिए आपको जेईई का पेपर 2 देना पड़ता है, ठीक है। फर्स्ट में इंजीनियरिंग के लिए भी आपको यहाँ पर जेईई का मेन एग्जाम देना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर जेईई का पेपर 2 आपको देना पड़ता है अगर आप आर्किटेक्चर की ओर जाना चाहते हैं तो, ठीक है। देन देखिए उसके बाद आपको बीएससी नॉन मेडिकल आप कर सकते हैं। देन उसके बाद आप कर सकते हैं अगर आप रिसर्च को यहाँ पर इंटरेस्ट रखते हैं, आप रिसर्च में, तो आप आगे जाकर साइंटिस्ट में यहाँ पर अपना कैरियर बना सकते हैं। उसके लिए आपको बीएससी एंड एमएससी करनी पड़ेगी। देन उसके बाद एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर में आप यहाँ पर जा सकते हैं। देन आप स्टैटिस्टिकल यहाँ पर साइंस जिसमें कि आपका मैथ्स होना चाहिए, तो अगर आपका मैथ्स में इंटरेस्ट है तो आप इस कैरियर में जा सकते हैं, इस स्टडी में जा सकते हैं। देन उसके बाद आप बीसीए कर सकते हैं, बीए जियोग्राफी कर सकते हैं, food technology etcetera, इन सभी यहाँ पर आप अपॉर्चुनिटीज़ को यहाँ पर ले सकते हैं अपने कैरियर में भी और अपनी स्टडी में भी चूज कर सकते हैं। और बाकी अगर आप किसी के भी बारे में डिटेल में देखना चाहते हैं, ठीक है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैंने ओवरव्यू सभी का बता दिया है कि आपके पास कौन सी क्लास को करने के बाद कौन कौन से ऑप्शन आपके पास होते हैं। और यहाँ पर मेन चीज जो मैंने आपको COLLEGE VIDYA के बारे में बताया है, अगर आप और डिटेल में जाना चाहते हैं तो आप वहां पर जब फॉर्म फिल करेंगे वहां से आपको कंसल्टेंसी का पूरा ऑप्शन मिलेगा। वहां पर आप जब उसके थ्रू एडमिशन लेते हैं, वहां से चेक करते हैं पोर्टल से, वहां पर भी आपको बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूंगा, या फिर अगर उस पर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हुआ तो हम उस पर वीडियो भी बनाएंगे जिससे कि आप सभी कैंडिडेट्स की हेल्प हो सके। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार एक बार लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो दोस्तों आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है कि हम आपके लिए और भी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस बना सकें। तो दोस्तों चलिए जल्दी मिलते हैं ऐसी और भी नेक्स्ट वीडियोस के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।